अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त कस्टर्ड ब्रेड रोल की रेसिपी लेके आई हूँ। आई होप कि आप लोगों को पसंद आएगी। ये बहुत मज़े के बनते हैं, super soft and super delicious बनते हैं। तो चलिए अब इसकी रेसिपी की तरफ चलते हैं कि ये कैसे बनते हैं। सबसे पहले मैं एक बाउल के अंदर लूँगी 500 हंड्रेड एम एल दूध। अब इसमें जाएंगे दो अंडे, 100 ग्राम शुगर, a pinch of salt. अब इसमें जाएगा थ्री टेबल स्पून custard powder. मैं यहाँ पर मैंगो कस्टर्ड यूज़ कर रही हूँ। अगर आप लोगों को ये पसंद नहीं है तो आप इसकी जगह पे यहाँ पर तीन टेबल स्पून कॉर्न स्टार्च डाल सकते हैं और उसके साथ one table spoon vanilla essence का डाल सकते हैं। लेकिन मेरे पास यहाँ पे मैंगो फ्लेवर था तो मैंने इसमें मैंगो कस्टर्ड का यूज़ किया है। अब ये रेडी है। अब इसके लिए मैं एक पैन को रखूँगी चूल्हे के ऊपर और अब ये मैं इसमें बैटर डालूँगी और इसको इसमें कुक करूँगी। अब पाँच छः मिनट के बाद ये थोड़ा सा थिक होना शुरू हो जाएगा और जब इसकी कंसिस्टेंसी जो है ऐसी हो जाएगी, ये देखें आप, तो आपने इसको फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसको कूल डाउन होने के लिए आपने रख देना है। और अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ और वो है डो बनाना। इसके लिए मैं लूँगी यहाँ पर हंड्रेड एम एल दूध गर्म किया हुआ, हाफ़ टेबल स्पून ईस्ट। दूध आपने गर्म कर लेना है, इसको मेक श्योर करना है आपने कि दूध गर्म होना चाहिए। और फिफ्टी ग्राम शुगर, अब one table spoon vanilla essence. अब इसमें जाएगा एक अंडा और थर्टी फाइव ग्राम जो है वो इसमें जाएगा मेल्टेड बटर। अब इसको अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर के लिए इसको ढक के रख देना है। आप किसी भी चीज़ से इसको कवर करके रख दें तकरीबन पाँच से छः मिनट। पाँच मिनट हो चुके हैं और अब मैं इसको कवर को पीछे करूँगी और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम आगे करेंगे काम। इसमें मैं ऐड करूँगी अब मैदा। मैदा है मेरे पास थ्री हंड्रेड ग्राम्स। इसको मैं आधा आधा करके डालूँगी, यकदम से सारा नहीं ऐड करना, फिर इसमें लम्स बन जाएंगे।
और अब ये बाकी का इस सारे को एक अच्छी सी डो बना लूँगी मैं, अच्छे से मिक्स करके। अब ये डो हमारा रेडी हो गया है और अब इसको मैं तकरीबन एक घंटे के लिए कवर करके रख दूँगी। एक घंटे के बाद फिर मैं आपको दिखाऊँगी इसकी। तकरीबन एक घंटा पंद्रह मिनट के बाद मैंने इसको देखा था, ये देखें ये अपनी अपने साइज़ में डबल हो गया। अब इसको बाउल में से निकालना है और ग्रेजुअली जो इसको हमने नीड करना है, अच्छी तरह हम इसको नीड करेंगे। तो अच्छे से इसको हमने नीड करके तो अब हम इसको रोल पिन के साथ बेल लेंगे। बहुत बारीक भी नहीं करना और बहुत मोटा भी नहीं करना। मैं बेल के आपको दिखाती हूँ कि इसको कितना थिक रखना है हमने। तो अब जो हमने कस्टर्ड रेडी किया था वो हम इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे। सारे के ऊपर ऐसा ऐसे बहुत मोटी लेयर भी नहीं लगानी और बहुत बारीक लेयर भी नहीं लगानी। ये सारे के ऊपर स्प्रेड करेंगे और अब इसको रोल करेंगे। और रोल करते हुए आपने बहुत बड़े बड़े से स्टेप नहीं लेने हैं और बहुत इसको दबा दबा के भी नहीं करना, नॉर्मल तरीके से आप इसको करेंगे। और ये थोड़ा सा जो है ना मैं डस्ट करूँगी मैदा इसके ऊपर और इस सारे रोल को मैं थोड़ा सा चारों तरफ लगा लूँगी इसे। और अब मैं आपको बताती हूँ कि इसकी कटिंग कैसे करनी है। कटिंग करने के लिए आपके पास अगर तो बहुत शार्प नाइफ़ है तो फिर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर शार्प तो मेरे पास भी है, लेकिन मैं आपसे कहूँगी कि आप जो है ना नाइफ़ का इस्तेमाल ना करें। मैं यहाँ पर थ्रेड का यूज़ करूँगी और मैं आपको ट्रिक बताती हूँ कि थ्रेड के साथ आप इसकी कटिंग कैसे कर सकते हैं। ये देखिए नीचे से आप थ्रेड को लेंगे और ऊपर करके इसको क्रॉस में करके ऐसे काट देंगे। तो ये देखें कितनी ज़बरदस्त इसकी शेप बन गई है। ऐसे ही हम सारे काट लेंगे।
तो इसी तरीके से मैंने सारे कट करके रख लिए हैं और अब इसको मैं तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट रेस्ट के लिए रख दूँगी। और अवन जो है वो हमारा प्री हीट होने के लिए मैंने रख दिया है। ये पंद्रह से बीस मिनट के बाद ये मैंने, ये देखें, थोड़े से ये एम्बोस हो गए और अब इसके ऊपर मैं करूँगी एग वॉश।
थोड़ी शाइन आ जाती है, इसलिए एग वॉश मैं कर रही हूँ। और इसके बाद मेरे पास ये आलमंड्स हैं स्लाइस किए हुए, ये लगा दूँगी मैं ऊपर। और इसको हम तकरीबन 180 डिग्री पे 15 से 17 मिनट बेक करूँगी मैं अब। तो ये तकरीबन 17 मिनट के बाद मैंने निकाला था। आप हर एक अवन का टेम्परेचर जो है ना वो अलग से होता है, तो आप इसको चेक कर लें 15 मिनट के बाद कि अगर ये हो गए हैं तो ठीक है, और अगर ये कुक नहीं हुए तो आप इनको 2 मिनट और दे सकते हैं। तो जी यहाँ पर हमारी ज़बरदस्त से रोल रेडी हो चुके हैं। I hope so कि आप लोगों को अच्छे लगेंगे। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त बनते हैं, इतने यमी बनते हैं कि आपके बच्चों को और आपके बड़ों को सबको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की रेसिपी। I hope so कि आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को अच्छी लगी है तो आप लोगों ने मेरी वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। तब तक के लिए मैं आपके साथ मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।